हेलो दूस्तों बॉस्स ओफ इने शेयर बिजार में आपका एक वाफेस अस्वाल गते हैं एंड आज के दिन कोई वीडियो नहीं आ पाई बट अभी में यह लगबग बन थेड़ी हो रहे है आट नाइट करेंगे तो अगर बात करूं तो मैं आपको बताना चाहता हूं आगे बड़े आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल बहुसा फिने शेयर बजार को सब्सक्राइब करें शेयर करें फैमली पर इसके साथ अगर बात करें कल्कि डेट में आपर कुछ कंपनियों के रिजर्ट से रिटेड एस वर एस कुछ बाइब काया तो उसमें क्या इन्वेस्ट करना चाहिए उससे रिटेड आपको वीडियो बना के हमने यह आपर बताया था तो इन है देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं रोजरी बाइट अगर बात करें रोजरी बाट तो आपको पता है यह गामिकल से रिटेड एक कंपनी है और लास्ट टाम की बात करें जब इसका आई प्यों आया था तब भी अच्छी खासी कंपनी भागती नजर आय थी अगें अगर बात करें यह कंपनी से 700 से अभी 1200 के आसपास यह ट्रेड कर रही है तो न्यू ही लिश्टिड कंपनी अगर बात करें दूसरा ही आई थिंक रिजल्ट पेश कर रही है अगर IPO के बात तो अगर हम यह आपर बात करें डिविडेंड से लिडेंड हो कंपनी देखिए आप डिविडेंड कंपनी देती हुई नजर आ रही है एस वेल एगर बात करतें इसके रिजल्ट से लिटेट तो इसके काफी अच्छे आए है मैंने सुना है मैंने देखा नहीं है बट अभी आपके सामने ही मैं भी देखना देखना शुरू करूंगा तो अगर बात करतें 42002 थी फटेवर तेंट है नेले के जाए है जसके मैं रूपी स्केल इंकपे चाहां जाने है तो आपकारोगेन सब्सिंखना में यहां पर करतें एक्सपेंसिस की तो एक्सपेंसिस यहां पर अगर बात करें वह भी कम होते हुए नजर आए जो कि अच्छी बात है 1748 इस बार के है इससे पहले 1795 था अगर बात करें 1409 यहां पर इर्ली सेस पे फिरावट होती एक्सपेंस में भी नजर आए जिसका इफेक्ट सीदे प्रॉफिट पर आपको पड़ता हुए मिलेगा और यहां पर आप दे सकते हैं यहां पर जो प्रॉफिट होता हुए नजर रहा है 213 मिलियन रुपीज का यहां पर प्रॉफिट होता तो company ने काफी अच्छे result पेश करें इस बात को आप देखिए और बाकी company ने अपने expense को control करके अपने आपको prove कर दिया है कि company आगे चलके अच्छे खासी और भी अच्छे result इसी तरीके से पेश करती रहेगी इससे related हम एक अलग से video definitely बनाएंगे और तब इससे later बाते करेंगे as well as अगर बात करें यहां पर EPS की EPS भी देखिए बढ़ता हुआ नजर आ रहा है इसके लावा बात करतें दूसरी company की जिस company की बात करें ओबर reality इससे पहले हमने लोधा की result देखे थे ओके जो की उन्होंने revenue अच्छा का सकिया था इतने खास मुझे नंबर नहीं लगे बटेश्टिल company ने अब profit generate किया था जो की गोद्रेज भी नहीं कर पाई थी जो की number one reality की company market में लिश्ट है बटेश्टिल इसके number देखते है लैक्स इसके लाबब अगर हम बात करते हैं तो यहां पर अच्छी आपर जम नजर आ रही है जो कि अच्छी बात है इसके लाब अगर हम total expense की बात करते हो तो इस बार के एक्स पर 44 633 है जो की quarterly based बात करें तो कम होते हुए नजर आ रहे है बट yearly basis पर यहां पर यह total expense भी जम को हम ही नजर आ रहे हैं यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर किस किस तरीके से कहां कहां expenses कर्च हुए अगर बात कर लें सीधे वो net profit for the period तो अगर आप देख सकते हैं 28,685 million रूपीज से पहले 28,665 और 25,096 तो yearly basis तो अच्छी खासी जम पर हो quarterly basis फ्लैट कह सकते हैं थोड़ा नहीं था और बात करें 6.9 okay यहां पर रूपीज का यहां पर EPS है तो EPS बढ़ता हुए yearly basis पर नजर आ रहा है तो ओबर है reality की तरफ आप ध्यान दे सकते हैं बाट इस्टिल reality के sector से आप थोड़ा सा दूर रहे हैं तो अच्छी बात रहती है क्योंकि reality के sector अच्छे का सा पर दिक्रवाइड करती है उन company की तरफ धियान दे सकते हैं या फिर काइप से कमपनी तरफ यहां दे सकते हैं इसे में यह होगा कि आप एक infrastructure की तरफ आप आजयोगे वाट इन्ट्रा जो खड़ा करता है उसके से थोड़ा से तो आईयो बात करतें दूसरी और company की तो अगर यह वहाँ पर माइंट स्पेस में ही वह ओफिस था तो माइंट स्पेस एग्जेक्ट्ली एक बड़ा से एडिया होता है जहां पर वह अलग-अलग बिल्डिंग्स खड़ी कर देता है और वहाँ पर बड़ी-बड़ी देखते हैं यहां पर देखिए वही डिविदेंट से क्योंकि इन्वेस्टमेंट इनका है इन्वेस्टमेंट किया होगा कहीं वहां से डिविदेंट ने मिलता हुआ नजर आ रहा है और इंट्रेस्ट इंट्रेस्ट आपको पता ही है ओविस्टी बाते बिल्डिंग से रेंट अगर बात करते हैं तो टोटल एक्समेंस तो एक्समेंस यहां पर 35 लेक्स के होते हुए नजर आ रहे हैं इसे पर 30 था और अगर हम टोटल प्रॉफिट की अगर बात करते हैं तो 28.74 इसे पर 28.46 तो आप एक बार इसे देखिएगा अच्छागास प्रॉफिट होता हुए नजर आ रहा है कंपनी अच्छा डिलीवर कर लिया है इतना तो लीज पर खर्च करना होता है उसके बाद अच्छागासा पैसा आता रहता है तो फ्लैट रिजल्ट है ऐसा कुछ अगर देख सकते हैं इस तरीके के बिजनस इसके अलावा करदे और भी कि चुछ उराम इंडश्ट्री की बात करते हैं तो यहां पर इन्होंने अगर बात करें यहांपर इस कर रहे हैं है 600 करोड रूपी का तो यहाँ पर आप देख सकतेユो as well as अगर बात करते यहाँ अगर यह इ Toy करोड में यहां पर दे रखा है total income की बात करते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं इस बार के quarter के last q4 के q3 q4 के last year के q3 के तो यहां पर देखते हैं तो 806 करोड रुपे का यहां पर total income है इससे पहले 658 था इससे पहले की बात करें तो 498 तो अच्छा खासा यहां पर jump हमें नजर आ रहा है कंपनी ने अच्छे खासा यहां पर income मदला revenue from operation generate करते हुए दिखाया है expense की बात करें तो company expense भी उसी तरीके से होते हुए नजर आ रहे है 735 करोड के यहां पर expense हुए है इस बार इससे पहले 624 था इससे पहले की बात करें 553 करोड के यहां पर expense होते हुए नजर आते है अगर profit for the period की अगर हम बात करते है expense काटने के बाद total revenue में से तो यहां पर आप देख सकते है 41 ओके यहां पर tax आई थिंग यहां पर ज्यादा company कोई पे करती हुए या फिर कोई exceptional item का यहां खर्चा होता हुए दे सकता है तो इसी वज़या से यहां पर net profit गिरता हुए नजर आ रहा है तो अगर हम देखते है 41 क्लोड रूपीज का अभी का profit है से पहले 76 था अगर बात करें yearly basis तो यहां पर company loss से profit में आती हुए हमें नज में था और जो कि अभी positive में change हो गया है एक बार इसके result एक बार की आप fundamental analysis definitely करिएगा उसके बाद यहां पर invest करने की सोचेगा company ने इतने बहतरी result पेश करके नहीं दिखाया है बट अगर revenue की बात करते हैं तो यहां पर इसमें साब जंप नहुए नजर आता है इससे के लेक्सिन रुपीज में आपर result नजर आते है तो इसकी बाते क्यों करें यह stand-alone है यह consolidate है ओके यहां पर हम देख लेते एक बाई stand-alone कोई बीट में आपर ख़बर आड़ी थी कि टाटा गुरूप में यहां पर इस company को खरीडने के मौके में एस वेल आई-पेल से लिटेड भी कुछ नहीं यूज आई थी तो यह काफी भागता हुआ हमें नजर आया था टोटल इंकम की अगर हम बात करते हैं तो देखें नाइटीन वन टॉइटीफाइव लेक्शन रूपीस का यहां पर इस पार का पॉफिट है इंकम है इससे पहले नाइटीन नाइटीटीटू था इससे पहले 27 तो अगर बाते येरली बेसिस पर कंपनी ने अच्छा खासे जा रही है और एकस्पेंस बढ़ते जा रही है यहां पर आप देख सकते हैं एकस्पेंस पर बेसिस पर बीजादा होता हो दिखाया है और येरली बेसिस पर गिरावट नजर आई है जो कि अच्छी बात है अगर बात करते हैं आपर टोटल नेट पॉफिट की यहां पर रिजल्ट के मामले देखे तो थोड़ा से दूर रहने की कोशिश करना एक छोड़ा से स्पाइक आता है जस्पीकॉज अफ न्यूस तो ऐसी न्यूस के पर उसे इंवेस्ट करना बिल्कुल छोड़ देजिए ओके और इस कंपनी जब बेकार रिजल्ट पेश करें तो थोड पता चल जाएगा जज डायल इस कंपनी का नाम है इसके लाबा बात करते हैं सिप्ला के भी यहां पर रिजल्ट आते हुए दिके हैं सिप्ला आपको पताए कितनी बड़ी और कितनी बहतनी कंपनी है ओके और अगर इम यहां पर देखते हैं पांच रुपे का इन्हों ने यहां पर डिविडेंट एनाउंस किया है तो आप इसकी तरफ ध्यान दे सकते हैं इसके लाबा डिविडेंट के पीछे ना भागते हुए क्योंकि वह एड्जस्ट्मेंट होता हुए नजर आई जाता है आपको यहां पर रिजल्ट देखते हैं इन करोर में यहां पर रिज करोड के यहां पर टोटल इंकम होती हुए दिखाई दिए इससे पहले 5255 यहां पर इंकम है इससे पहले 4469 तो yearly basis की बात करें तो जंप है बट quarterly basis यहां पर गिराबाट होती हुए दिखाई दिखाई दिए जो कि mostly अगर बात करें सारी की सारी फार्मा कंपनी में इसी तरी इससे पहले supposed to 452 before 44444 4801 तो अगर बात करेंहिए फेलली सेम है अगरवा समी है अगर बात करतें यहां पर धाबाथ कर guiding deep बात सीदे सीधे बात कर देते हैं हम यहाँ पर लिएली बेसिज पर कंपनीने अच्छा का सा प्रेकर लोगा करते होग गिरावट हो नजर आ रही है वह बिशाब तो यहां पर ही अすá मंडे को आपको गिरती हुई नजर आ सकती है तो इससे चौकिएगा मत अंदेशा दे रहा है कि 9 रूपीज का EPS 5 में तब्दिल हो गया, 3 रूपीज का EPS 5 में तब्दिल हो गया, yearly basis पे तो यहां पर आप देखिएगा इसके इलाबब बात करें यहां पर बालकिश इंडर्स्ट्री तो BKT आपको बताई है यह टायर बनाने वाली कंपनी है यहां पर अगर आप देखना चाहे तो यह यहां पर हम देखते इस टेंड अलौन है यह और यह तो कोई भी आप देख लीजिए लगबग सेम ही होता है इसा कुछ फराख होता हुआ नजर म इस बार होती हुआ नजर दिखाई है इससे पहले एक लाग पच्छ पनेजा पांसो बनेवे लेक्शन रूपीश था इससे पहले वन लाग फोर्टी थू थूजन थी सिक्ष्टी नाइन लेक्शन रूपीश था तो अगर बात करें yearly और quarterly basis पर कंपनी ने अच्छा कासा पर अगर बात करते है तो 37,000 का यहां पर प्रॉफित होता हुए नजर आ रहा है इससे पहले 32,000 था इससे पहले 25 तो अगर बात करते है yearly और quarterly basis पर कंपनी ने अच्छा कासा प्रफॉर्म करके दिखाया है बर्कि को yearly बात करें तो लबग 12,000 यहां पर 12,000 रूपीश का यहां प पहले की बात करें तेरो रूपे 31 पैसे का यहां पर EPS भी यहां पर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है बात करें तो इसने भी पांच रूपे का डिविडेंट एनॉंस किया I think if I am not wrong एक बार आप क्रॉस्ट्रेक जरू कर लेगा बाकि अगर बात करते कंपनी किस कंपनी की ने हार कि में कि मेडिक अगर फार्मा की कंपनी और अच्छा वाइस परकार में करके दिखा रहे है इसके इलावा अगर हम बात करते है और किसी चीज की तो यहां पर आप देख सकते हैं मिलाकर कम्पनी जर्च डाइल इससे भी दूर रहिएगा इसके बाइस बाइफ से चीज़ेगा दूर रहे हैं बहुत सारे शेयर मार्केट में अवील वलेवल है इसके एलावा अगर हम बात करते हैं माइं स्पेस की तो मैं आपको समझाए दिया किस तरीके का बिजनेस है बाकी कंपनी प्रॉफिट में आपर दिख रही है इसके लावा हम बात करते हैं तो अगर आप कोई भी की रिकमेंटेशन नहीं है अपने फाइनशेय एडवाइजर की हेल्प लीजिए कुछ की स्टड़ी करिए और वाकि आपको किसी भी पर्टिकुलर वीडियो से इलिटेड आपको प्राब्लम आ रहे है तो आप कमेंट करिए हम एक वीडियो डेफिनेट कि आपको के अवीब ठायवाष है फिल्टिकुलर आपको ऑट रहे है इलिए है प्रेफिनेट करिए ओटिक का भी क्र ये जावजर कर तो ए, अवटै।